दोस्तों इस वीडियो का आपको हर एक स्टेप आपको गौर से देखना है। यहाँ पे सेंट ब्राउज़र कौन सा वर्जन आपको है यूज़ करना है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में देने वाला हूँ। फाइल जो है ये फाइल कैसे लगेगी, कैसे यूज़ होगी, ये भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। और सब कुछ मतलब ए टू जेड यहाँ पे ज्वाइन स्क्रिप्ट जो है वो भी आपको देने वाला हूँ। पासवर्ड क्लोनिंग वगैरह के लिए ये भी मैं आपको इसी वीडियो में दूंगा। सेशन बॉक्स अपग्रेड की फाइल भी इसी वीडियो में दूंगा और यूज़र एजेंट कौन सा यूज़ करना है आपको ये भी इसी वीडियो में दूंगा। तो चलते हैं पीसी की स्क्रीन पे और आपको समझाता हूँ कि ये कैसे फाइल लगेगी और कैसे वर्क करेगी। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है गूगल पे सेंट ब्राउज़र। दोस्तों जैसे ही सेंट ब्राउज़र आप सर्च करते हैं तो यहाँ पे सेंट ब्राउज़र की बहुत सारी वेबसाइट आ चुकी है, लेकिन आपको ये नीचे वाली जो भी है इनको इग्नोर करना है और ऊपर जो इनकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है इस पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो सेंट ब्राउज़र की जो ओरिजिनल वेबसाइट है उस पे आ चुके हैं। यहाँ पे होम लिखा हुआ है और साइड में हिस्ट्री लिखा हुआ है। जैसे ही आप हिस्ट्री पे क्लिक करते हैं दोस्तों तो उसके बाद यहाँ पे हिस्ट्री में देखते हैं कि क्या आता है और ये सेंट ब्राउज़र जो है वो डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे डाउन करता हूँ इसको और यहाँ पे जो 3.0 वाला जो वर्जन है ये आपको डाउनलोड करना है। अगर आप ये फाइल मुझसे लेते हैं तो आपको ये उसी फाइल के साथ मिल जाएगा। और चौंसठ बिट है, यहाँ पे बत्तीस भी है, लेकिन मेरे पीसी की जो है वो चौंसठ है, तो इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। यहाँ पे जैसे ही डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आ चुका है। स्टार्ट डाउनलोड पे जैसे ही क्लिक करता हूँ तो ये डाउनलोड हो रहा है दोस्तों, देख सकते हो, और ये डाउनलोड हो चुका है। उसके बाद इसको इंस्टॉल करेंगे और इसमें आपको बताऊंगा कि ये फाइल इनपुट कैसे होती है, सब कुछ मतलब ए टू जेड बताऊंगा। तो यहाँ पे इंस्टॉल पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो यही वर्जन है 3.0.4। तो यहाँ पे इंस्टॉल पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो ये इंस्टॉल हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा आपके सामने। उसके बाद यहाँ पे जैसे ही इस पे डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो कोई भी सेट मतलब नहीं है। और यहाँ पे मैनेज पीपल पे क्लिक करके ऐड पर्सन यहाँ पे ये नाम लिखा हुआ है, सेव पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसका दूसरा क्लोन भी ओपन हो जाएगा। अब जो है इसको क्लोज कर देना है दोस्तों। इसी फाइल में टोटली सेटिंग की हुई है, बस आपको क्या करना है ये फाइल इसमें लगानी है, वो फाइल कैसे लगेगी तो यहाँ पे फाइल को मैं अनजिप कर लेता हूँ। फाइल जो है पासवर्ड प्रोटेक्ट है, तो इसमें पासवर्ड जो लगा हुआ है वो भी मैं आपको देने वाला हूँ। इसी वीडियो में सब कुछ मतलब देने वाला हूँ। तो यार वीडियो को एक सेकंड भी स्किप नहीं करें। और यहाँ पे पासवर्ड लगा के जैसे ही ओके पे क्लिक करता हूँ तो ये दोस्तों अनजिप हो जाएगी। मेरे पास पहले से इसी नाम से अनजिप की हुई है, तो मैं यहाँ पे नाम वगैरह उसका चेंज करके तो यहाँ पे इसका नाम चेंज कर देता हूँ। और जैसे ही यस टू आल पे क्लिक करता हूँ तो दोस्तों देख सकते हो ये अनजिप हो रही है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, तो ऐसी कुछ फाइल आपके पास आएगी। इसमें तो थोड़े हैं, लेकिन जो मैं आपको फाइल देने वाला हूँ उस फाइल में आपको मतलब सब कुछ मिलेगा। जो भी मैंने आपको फर्स्ट में बताया है वही सब मतलब उसी फाइल में आएगा। तो ये लगेगी कैसे, इसको जैसे ही आप कॉपी करते हैं दोस्तों, इसको कॉपी करने के बाद अब जो है हमने दूसरा भी एक क्लोन बनाया था दोस्तों, इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और जैसे इस पर राइट क्लिक करके ओपन फाइल लोकेशन, दोस्तों ये गौर से आपको स्टेप देखना है। और यहाँ पे बहुत सारे मतलब आ जाएंगे आपके सी फाइल के, लेकिन आपको सेंट ब्राउज़र जहाँ पे लिखा हुआ है उस पर क्लिक करके यूज़र डेटा पे क्लिक करना है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे प्रोफाइल आपको ढूंढना है, तो यहाँ पे प्रोफाइल वन लिखा हो, टू लिखा हो, इसकी आपको पहले साइज़ देखनी है। जैसे आपकी पहले से कोई सेविंग वगैरह रियल इधर उधर हो तो वो भी आप डिलीट ना कर दें। तो यहाँ पे ग्यारह एम बी है इसकी, तो इसको मैं कंट्रोल ए करके जैसे ही डिलीट दबाता हूँ दोस्तों तो ये डिलीट हो चुका है दोस्तों, देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे जो मैंने आपको फाइल दी है उसको पेस्ट कर देना है दोस्तों। इसको जैसे ही पेस्ट करते हैं तो आपको मतलब आपके कंप्यूटर में कुछ भी नहीं करना है, पूरी सेटिंग मतलब हो जाएगी और एक भी आईडी डिसेबल नहीं होगी। बना के पोल पे लगा के दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देख सकते हो ये मैंने जैसे ही ओपन किया तो ये सारी सेटिंग आ चुकी है। अब जो है इधर सेशन बॉक्स अगर आपके पास अपग्रेड मांगता है तो उसकी फाइल भी मैंने दे दी है। ये अपग्रेड कैसे होता है, थ्री डॉट पे क्लिक करके मोर टूल पे क्लिक करके एक्सटेंशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे लोड अनपैक जो लिखा हुआ है इस पे आपको करना है क्लिक। और जो मैंने फाइल दी है उसके ऊपर लिखा होगा file session box upgrade Ali gamer, तो वहाँ पे क्लिक करके जैसे ही अपडेट एक्सटेंशन नाउ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये अपडेट हो जाएगी दोस्तों। तो ये हो चुकी है। अब जो है यहाँ पे मैं जो फाइल आपको दूंगा उसमें बुकमार्क भी बना दूंगा और वो बुकमार्क मतलब चलेगा दौड़ेगा।
तो यहाँ पे वो बुक मार्क मैंने ऑन कर लिया है। अब जो है यूज़र एजेंट आपको कौन सा ऑन करना है सबसे पहले ये आपको गौर से देखना है। तो यहाँ पे जो मैंने ऑन किया है वही आपको ऑन करना है दोस्तों। अब जो है ऑटो क्लिकर की मदद से मैं इसको चला लेता हूँ, मतलब टैब ओपन करके आपको आईडीज़ बना के दिखा देता हूँ कि ये वाकई आईडीज़ बनती है या नहीं बनती है। एक भी आईडी डिसेबल नहीं होगी इस फाइल से, और इस फाइल को जो है आप मुझसे ले सकते हो। तो यहाँ पे ये ऑटो क्लिकर की मदद से मैं इन पे चला लेता हूँ बुक मार्क पे। तो यहाँ पे गेट कोऑर्डिनेट पे क्लिक करके ओके कर देता हूँ और जैसे ही कंट्रोल टैब दबा के स्टार्ट करूँगा तो दोस्तों ये इस पे चल जाएगा। तो देखते हैं, और कुछ भी लोडिंग वगैरह नहीं लेगा दोस्तों। ये सेंट ब्राउज़र मैंने जो आपको देना है कुछ भी मतलब लोडिंग वगैरह आप खुद देख सकते हैं। यहाँ पे जस्ट now पे सब कुछ होगा। तो यहाँ पे फाइल पे जैसे ही मैं क्लिक करके स्टार्ट करता हूँ तो ये ऑटो फिल मतलब होना शुरू हो जाएंगे। देख सकते हो दोस्तों ये सारे फार्म जो हैं वो फिल होना शुरू हो चुके हैं। मैं जैज़ के नंबर पे बना रहा हूँ। अगर आपके पास टेलीनार है तो टेलीनार फ्री मोड पे बनाएं, और यूफोन है तो यूफोन, जोंग है तो जोंग। ये पाकिस्तान में वर्किंग है, इंडिया के लिए भी मैं फाइल बनाऊंगा ज़रूर। तो यहाँ पे आपको यूज़र एजेंट कौन सा ऑन करना है तो यहाँ पे देख सकते हो ये तीनों वर्किंग है दोस्तों। यहाँ पे ये जो है मैं आप आपको चेक करवाने के लिए तो यहाँ पे मैं चला लेता हूँ ऑटो क्लिकर, लेकिन पहले मैं चेक कर लेता हूँ कि वाकई ये आईडी बनती है या नहीं बनती है। तो दोस्तों यहाँ पे साइन अप पे मैं क्लिक करके आपके इंटरनेट की स्पीड के हिसाब से आप इसकी स्पीड रखते हैं। मैं तो 6600 मतलब कुछ ऊपर रख देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों ये आईडी बन रही है। अब जो है यहाँ पे स्टार्ट कर देता हूँ इसको, और जैसे ही एफ वन प्रेस करता हूँ तो दोस्तों ये फिक्स नहीं हुआ था साइन अप पे, तो इसको मैं दोबारा से कर लेता हूँ। यार आपको ये याद रखना है कि साइन अप जो लिखा हुआ है उसके बिल्कुल ही ऊपर जो है ये क्लिक करना है और स्टार्ट दबा के एफ वन प्रेस जैसे ही करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो ये लाइव आईडी बन रही है, एक सेकंड भी वीडियो को स्किप नहीं किया है। और दोस्तों ये फाइल जो है वो पेड है, आपको मिलेगी ये फाइल तीन सौ सत्तर रुपये में मिलेगी। आपको स्क्रीन पे नंबर दिखाई दे रहा है, आप इस पे तीन सौ सत्तर रुपये भेज के मुझे इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट भेजें और ईमेल एड्रेस भेजें, मैं आपको ये फ़ाइल सेंड कर दूंगा और इसका पासवर्ड मैं आपको व्हाट्सएप कर दूंगा। दोस्तों मुझे पता है कि आपको ये बात अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन क्या है कि बहुत मेहनत लगती है ये ऐसी सेटिंग बनाने में, और ये फ़ाइल जो है आपको बाय करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे जैसे ही साइन अप, ये दो आईडीज़ मतलब नहीं बनी थी, ये नाम का एरर आ रहा है, तो इस पे जैसे ही मैं ये नाम सेलेक्ट करके यूज़ this name पे क्लिक करता हूँ दोस्तों, तो ये भी बन रही है। तो अब ये मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि वाकई ये आईडीज़ बनती है या नहीं बनती है दोस्तों। और ये आईडी उड़ती भी नहीं है, ये भी प्रूफ मैं इसी वीडियो में आपको दूंगा। और ये पोल पे कैसे लगती है वो भी आपको लगा के दिखाऊंगा, ज्वाइनिंग कैसे होती है वो भी करके दिखाऊंगा। मतलब ये पूरी सेटिंग आपको ये बिल्कुल ही सस्ते रेट में मिल रही है। और यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, तो ये जैसे ही हो जाता है उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ये पोल पे लगती है और इसमें एड ब्लॉकर भी ऐड किया हुआ है, वो कैसे यूज़ होता है वो भी इसी वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको मतलब अब ये ज्वाइन वाला स्क्रिप्ट जो है वो भी मैंने पहले से लगा दिया है, अगर नहीं लगा होगा तो वो भी मैं आपको फाइल में दे दूंगा। और यहाँ पे ये यूज़र एजेंट, इसको मैं डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं इन्हीं आईडीज़ को सेव करता हूँ और उसके बाद मैं आपको अगला स्टेप बता देता हूँ कि आपको क्या करना है। तो यहाँ पे चेंज नेम कर देता हूँ ग्रुप का, और यहाँ पे जो आईडीज़ मेरे पास ओपन है मैं वो लिख के यहाँ पे जैसे ही सेव पे क्लिक करता हूँ तो दोस्तों ये सेव हो रही है। तो दोस्तों ये आईडी सेव हो चुकी है। अब इन आईडीज़ को मैं क्लोज़ करता हूँ और दोबारा से ओपन करके आपको बता देता हूँ कि ये राउंड कैसे लगेगा। तो जैसे ही राइट क्लिक करके क्लोज आल टैब करता हूँ और इनको मैंने क्लोज़ कर दिया। अब जो है यहाँ से मैं ग्रुप का लिंक जो है वो कॉपी कर लेता हूँ, मैंने अपने व्हाट्सएप नंबर पे भेज दिया है। तो यहाँ से मैं इसको कर लेता हूँ कॉपी और चलता हूँ फिर से सेंट ब्राउज़र में और इन्हीं आईडीज़ को ओपन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यूज़र एजेंट आपको ऑन कर देना है। तो यहाँ पे मैं यूज़र एजेंट ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पे ये देख सकते हैं दोस्तों, ये जो लिखा हुआ है ज्वाइन ग्रुप ऑन, तो इसको ऑन कर देना है दोस्तों, ये वाला यूज़र एजेंट। तो इन आईडीज़ को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये आईडीज़ देख सकते हैं ओपन हो चुकी है। अब इन्हीं आईडीज़ को मैं ग्रुप में ज्वाइन करूँगा, लेकिन ये पोल का लिंक है। अब इधर ग्रुप का लिंक कैसे हमें बनाना है, तो यहाँ पे ये देख सकते हैं ये पोल का लिंक है। अब जो है यहाँ पे ये जो कोड लिखा हुआ है उसके आगे जो है वो पोल का लिंक है, मतलब कोड है, और ये ग्रुप का है। तो दोस्तों ये ग्रुप का जो है ये मैं छोड़ देता हूँ और पोल का मैंने डिलीट कर दिया है। अब जो है यहाँ पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो ये ग्रुप का आ जाएगा दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हो यही है P dot Facebook dot groups. तो यहाँ पे मैं जैसे ही इस बुक मार्क पे क्लिक करता हूँ तो दोस्तों देखते हैं ये ग्रुप में ओपन होता है या नहीं होता है। तो यहाँ पे ये इमेज वगैरह आ जाता है। तो इसको कैसे आपको क्लोज करना है, तो यहाँ पे हाइड समथिंग जो लिखा हुआ है एड ब्लॉकर में, इस पे जैसे ही क्लिक करके लुक गुड कंफर्म पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ओनली ग्रुप ज्वाइन शो होगा। तो इसको मैं जूम कर लेता हूँ थोड़ा। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, अब जो भी आईडी दे इन पे ऐसा ही कुछ शो होगा आपके पास। तो इस पे मैं चला लेता हूँ ऑटो क्लिकर। दोस्तों आपको हर एक स्टेप गौर से देखना है, ऐसा नहीं है कि यार फिर मतलब उल्टी सीधी बातें करना शुरू कर दो कि आपने ये नहीं बताया, और फाइल कैसे लगती है वो भी मैंने आपको इसी में बता दिया है। और ये फाइल पेड है, आपको बाय करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे ये जो है H T M L disable वाला, ये भी आपको इमेज डिसेबल कर देना है ताकि कोई मसला नहीं हो। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कुछ भी लोडिंग नहीं लिया है, सब कुछ आपको लाइव दिखा रहा हूँ, कोई भी मैंने फास्ट वगैरह वीडियो नहीं की है। तो यहाँ पे एक आईडी जो है वो उर्दू हो चुकी है, तो इसको मैं ट्रांसलेट पे क्लिक करके इंग्लिश कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों ये जो भी आईडीज़ थी वो इन्हीं ग्रुप्स में ऑन हो चुकी है। अब जो है ज्वाइन पे क्लिक कर चला देता हूँ, देखता हूँ ये ज्वाइन होती है या नहीं होती है। तो आपको यूज़र एजेंट जो है वो ऑन रखना है ज्वाइन वाला। तो यहाँ पे मैं इसकी स्पीड रख देता हूँ ट्रिपल टू। आपको भी स्पीड ट्रिपल टू ही रखनी है, वरना ये आईडी उड़ भी सकती है। तो यहाँ पे ये ज्वाइन पे मैंने चला दिया है अब जो है ये सारे आईडी जो है इनको अप्रूव दे देता हूँ। ये ग्रुप में मेरा अपना है तो यहाँ पे जैसे ही अप्रूव दे देता हूँ उसके बाद में आपको अगला स्टेप बता देता हूँ कि आपको ये पोल पे कैसे लगानी है। तो दोस्तों अप्रूव डन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे पोल लिंक पे इसको चला लेता हूँ और इसकी स्पीड में 50 रख के जैसे ही स्टार्ट दबाता हूँ तो दोस्तों ये सारी जो भी आईडीज़ है ये पोल पे ही ओपन होगी। यहाँ पे पहले आपको एड ब्लॉकर की मदद से ये जो ऊपर लिखा होता है इसको ख़त्म करना है। तो हाइड समथिंग जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर देना है आपको और यहाँ पे ये देख सकते हैं। तो यार ये मैंने जूम ज़्यादा कर दिया है तो इसलिए ये मतलब कुछ भी शो नहीं कर रहा है, तो इसको जूम आउट करके कंफर्म कर देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे एक दूसरी भी लाइन है उसको भी मैं छुपाने की कोशिश करता हूँ। तो हाइड समथिंग पे क्लिक करके यहाँ पे जैसे ही मतलब जैसे ही पकड़ेंगे ऊपर माउस को तो ये हो जाएगा। दोस्तों अब जो है इसको रिफ़्रेश करता हूँ लिंक को, तो यहाँ पे देख सकते हो ऊपर नाम जो लिखा हुआ था आईडी का वो भी ख़त्म हो चुका है। तो यहाँ पे अब ऑटो क्लिकर चलाता हूँ इन्हीं सभी आईडीज़ पे, तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा आपके पास। तो स्टार्ट करता हूँ और जैसे ही मैं एफ वन प्रेस करता हूँ तो ये सारी आईडीज़ जो हैं वो इसी लिंक पे ओपन हो जाएंगी। शर्त यह है कि ग्रुप ज्वाइन वाला जो है वो ऑन रहना चाहिए यूज़र एजेंट। तो यहाँ पे बासित के जो हैं वो 11 वोट हैं और फारूक के जो हैं वो 3 वोट हैं। आपको रिफ़्रेश करके भी दिखाऊंगा और यही वोट में लगा के आपको रिवर्स भी करना मतलब दिखा दूंगा कि ये वाकई लगते हैं या नहीं लगते हैं। तो ये फेक आईडीज़ का राउंड दोस्तों। तो यार ये आईडी जो उर्दू में हुई थी वो अभी तक इंग्लिश में नहीं हुई है। इनकी एक लिंक होती है तो वो लिंक इधर फेक आईडीज़ पे मतलब कौन बनाएगा। तो ये आईडी देख सकते हो, ये वोट लग रहा है, चेंज भी हो रहा है। जैसे ऊपर देता हूँ तो 13 हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं ऑटो क्लिकर चला के वोटिंग करना आपको सिखा देता हूँ। स्पीड आप जो भी रखना चाहें आपकी मर्ज़ी है। तो यहाँ पे मैं इसकी स्पीड 20 रख देता हूँ। आपको अगर फेक वोटिंग के लिए स्पीड वोटिंग चाहिए तो इसकी स्पीड आपको 20 रख देनी है। तो इससे क्या होगा कि वोट सही लग जाएगा, एक भी मतलब ऐसा नहीं होगा कि नहीं लगे। तो यहाँ पे मैं इसको रिफ़्रेश कर देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो वोट, और ऑटो क्लिकर जैसे ही चलाता हूँ तो ये दोस्तों 10 सेकंड में वोट लग चुके हैं। अभी इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो 52 वोट हो चुके हैं दोस्तों। इसको दोबारा रिफ़्रेश किया। अब जो है इन्हीं वोट्स को चेंज करते हैं, देखते हैं कि 3 वोट हैं फारूक पे। तो यहाँ पे जैसे ही मैं स्टार्ट करता हूँ तो एफ वन प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों ये चेंज हो रहे हैं। अब जो है ये प्रूफ कैसे आपको दूंगा कि ये आईडी दोस्त कहते हैं कि यार पोल पे लगती है एक बार है, तो उनके लिए मतलब चेक भी करवा दूंगा। तो इन्हीं आईडीज़ को मैं इधर ही कर देता हूँ क्लोज। तो दोस्तों ये आईडीज़ मैंने क्लोज क्लोज कर दी है। अब जो है इन्हीं आईडीज़ को फिर से मैं ओपन करता हूँ, देखता हूँ एक भी आईडी डिसेबल नहीं होगी और ये मतलब कोई भी मसला नहीं होगा। और यही वोट मैं चेंज करूँगा, देखते हैं ये वोट वाकई चेंज होते हैं नहीं होते हैं। तो यहाँ पे ये मैं क्लिकर चला लेता हूँ इसी पोल लिंक पे। दोस्तों इस ब्राउज़र में एक ख़ास बात है कि ये लोडिंग वगैरह नहीं लेता है, बिल्कुल ही मतलब जस्ट now पे सब कुछ करता है। तो मतलब अगर आप 500 का राउंड लगाते हैं तो भी आपको 2 से 3 मिनट में ये सारा मतलब काम करके दे देगा। तो यहाँ पे मैं चेक करवा देता हूँ। दोस्तों वाईफाई पे ये वर्क नहीं करेगी फाइल, नेटवर्क कोई भी हो, जैज़, यूफोन, टेलीनार जो भी आप मतलब चलाते हैं तो उस पर ये वर्क करेगी दोस्तों। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट कर देता हूँ। यहाँ पे ऊपर 42 वोट है तो इस पे मैं चेंज करता हूँ और जैसे ही मैं यहाँ पे थोड़ी बहुत लोडिंग ले रहा है तो ये लोडिंग जैसे ही ख़त्म होती है उसके बाद मैं आपको अगला स्टेप बता देता हूँ। तो यहाँ पे हो चुकी है दोस्तों फाइनल। अब जो है यहाँ पे स्टार्ट करके जैसे ही एफ वन प्रेस करता हूँ तो ये सारे वोट जो हैं वो चेंज हो रहे हैं दोस्तों। अब जो है पहले ही बावन वोट थे, अब जो है फिर से चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो एक भी आईडी ख़राब नहीं हुई है और ये जो है आपको फाइल मिल जाएगी। आपको स्क्रीन पे व्हाट्सएप नंबर दिखाई दे रहा है, आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट।